नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल पर आप लोग का स्वागत है आज मैं सदा बहार बिनका कवारी में पूरी जानकारी दूंगी ये पौधा पूरे साल फुल देने वाला है ये दो वराइटी में आते हैं देसी और हाइब्रेट देसी इजी ग्रॉइंग है वो कहीं भी लग जात है और हाइब्रेट वाले को थोड़ा ख्यार रखना पड़ता है ये देखिए मेरे सारे पौधे हैं जिसे मैंने कटिंग से लगा हैं आज मैं हाइब्रेट विंका की कुछ कटिंग लगाने जा रही हूं तो सोचा साथ साथ में आप लोग को भी बताओं की कटिंग कैसे मेरे वीडियो पर लाश्ट तक बने रही है टापी आपको पूरी जानकारी मिल सकते हैं कि मैंने इस बिंका के पौधे को दिसंबर में कटिंग से लगाई थी इसमें अब बहुत अच्छी तरह से फूल आ रहे हैं कि मैं सुखे हुए उनको नहीं निकालते इसलिए कि हमें बीज चाहिए और इसमें अब बीज बनने शुरू भी हो गया है तो जो इस तरह से थोड़े से ब्राउन कलर के बीज दिखने लगते हैं उसे मैं तोड़कर निकाल लेती हूं और उसे किसी चीज में निकालकर रख लेती हूं कि यह बीज से लगे हुए पाउगे नहीं है यह तो कटिंग से लगे नहीं है लेकिन इस तरह से बीज निकालके लखने पर मैंने इसी की बीज कर दो कि जिए इस बीज बना है इसे एक में नहीं पहले है कि मैंने वह गेत को कोड़ीट और भॉल में को पोस्ट के निक्षे में डाले थे पितनी बड़ी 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 हो गया है लेकिन यह अभी कहीं लगाने कि लाइप नहीं है कम से कमी ती चार बड़ी पिजाएग और इस कटिंग को मैंने एक मेने पहले दिश्यास में लगाई थे अब इसमें फूल आने लगे हैं तो मैंसे किसी और दूसरे चीज में लगाऊंगी कभी गलती से भी कोई कि टूट जाते हैं कोई ब्रांच टूट जाते हैं तो उसे फेकने के बज़ाए कहीं ने बजाए कहीं सब्सक्राइए करते हैं इसी तरह मैंने कहीं इसमें जाए झाले लगाई थी और इसी में कहीं जगह नहीं मिलने समय इसी में इसको भी लगा दिये थे अब इसमें भी फूल आने लगे हैं तो मैं आज दोनों को किसी चीज में इसे मैं इस तरह से दोनों पवधों को अलग कर लूंगे देखिए मेरे और ये मेरे डेलिया इसके बहुत है अलव हो गाएं दोनों के जड़े कितनी हल्दी बनी होगी है डेलिया के कटिंग का तो वैसे भी जड़े बहुत जल्दी हल्दी बन जाते हैं इस कटिंग को मैंने सिर्फ रेट में लगा रहा था देखिए सिर्फ मकान बनाने वाले रेट हैं और उससे कोको भी टरबड में कर्पुष्ट के मेक्चर में लगाई थी इस मैं पॉली बैग म में लगा रही हूं इसकी मिट्टी है क्योंकि इसकी कटिंग के तो जड़े बन गई है और इसकी मिट्टी में बदल दूंगी इसमें मैंने मिलाया है कोको पिट राइस खस बढ़नी कमपोश्ट गार्ण स्वाइल नीम खली थोड़े से फंगी साइड इसमें डालकर मैंने मिट्टी तैयार की है थोड़े सी से नीचे की और इस तरह दवा कर और पानी डाल देंगे कटिंग आप अभी भी लगा सकते हैं एक कटिंग किसी पवदे में से काट लीजिए इसमें दो तिन नोट इस एरिया हो और उसे इसी तरह सिर्फ सेंड में भी लगा देंगे तो चलेगा अगर कोकोविट नहीं होगा तो और अगर आपके पास कोकोविट है सेंड है तो आप मिलाकर लगाएं पंद्राइब इस दिन में इसमें जड़े बन जाएंगे मेरे जो भी ओधे दिख रहा है मैंने सब इसे कटिंग से ही लगाया है आसानी से लग जाते हैं कोई दिक्कत नहीं होती है कोई परशानी नहीं होती है अब जो पौधे लगे हुए है इसे भी यह जिनिया के हैं इसे भी महिने हैं करीब दो महिन पहले कटिंग ही लगाए थी यह दिन थस है इसे भी मैं इसी पॉट में कटिंग लगा दी थी सारे कटिंग मेरे लगते हैं मैं इसे भी निकालकर किसी बड़ते में नहीं डाल पारी है क्योंकि पॉट भी ठाली नहीं है कि देखती हूं फिर आगे किसी पॉट में लगांगी कि दिखेंगे मेरे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए और डिल आइकन को दबा दीजिए आपको मिल सकें फिर अगे किसी वीडियो में मिलते हैं